अच्छा, तो फरियाल चाहती है कि उसकी यूट्यूब की वीडियो पे 9000 से ज़्यादा कमेंट्स आएँ और जब भी फरियाल बिल्लियों की वीडियो डालती है तो उसे हर बार एक जितने ही कमेंट्स मिलते हैं, और जब भी वो अपने कुत्तों की वीडियो डालती है तब भी हर बार उसको एक जितने ही कमेंट्स मिलते हैं। अब मंदरजा ज़ैल इनइक्वालिटी में सी बिल्लियों की वीडियो की तादाद को दिखा रहा है, जबकि डी कुत्तों की वीडियो की तादाद को दिखा रहा है, जो कि फरियाल को यूट्यूब पर डालनी पड़ेगी ताकि उसको 9000 से ज़्यादा कमेंट्स मिल सकें। अच्छा, अब आगे पूछ रहे हैं कि इस इनइक्वालिटी के मुताबिक हर बिल्लियों की वीडियो पे कितने कमेंट्स आते हैं और हर कुत्तों की वीडियो पे कितने कमेंट्स आते हैं। उसके बाद पूछ रहे हैं कि क्या फरियाल 8 बिल्लियों की वीडियो और 7 कुत्तों की वीडियो बना के अपने मकसद में कामयाब हो सकती है? तो भाई ये तो हमारा लंबा चौड़ा सवाल था और उसको हल करने से पहले ज़रा इत्मीनान से समझने की कोशिश करते हैं कि इस इनइक्वालिटी में आखिर हो क्या रहा है। भाई अब फरियाल को 9000 से भी ज़्यादा कमेंट्स चाहिए और ये चीज़ हमें इस इनइक्वालिटी में भी दिखाई दे रही है। और ये जो पूरा हिस्सा है इस इनइक्वालिटी का, वो असल में दिखा रहा है कि फरियाल को असल में कुल कमेंट्स आखिर मिलते कितने हैं। अच्छा, यहाँ हम सी को किसी कदर से ज़रब दे रहे हैं और सी तो हमें मालूम ही है कि बिल्लियों की वीडियो की तादाद को दिखा रहा है, और अगर ये पूरी चीज़ कुल कमेंट्स जो मिले हैं उसकी तादाद को दिखा रही है तो भाई ये जो 750 हैं वो जाहिर सी बात है कि हर बिल्लियों वाली वीडियो पे फरियाल को जितने कमेंट्स मिलते हैं वो दिखा रहा होगा। यानी एक बिल्लियों की वीडियो पे फरियाल को 750 कमेंट्स मिलते हैं और अगर फरियाल सी वीडियो डालेगी बिल्लियों की तो उसे कुल 750 ज़रब सी कमेंट्स मिल जाएंगे। और ये हम यहाँ लिख लेते हैं कि भाई हर बिल्लियों की वीडियो पे 750 कमेंट्स आते हैं। अच्छा, अब बिल्कुल यही बात यहाँ भी हो रही है। भाई ये पूरी चीज़ असल में दिखा रही है कि कुत्तों की वीडियो से कुल कमेंट्स कितने मिलते हैं। अब अगर डी दिखा रहा है कुत्तों की वीडियो की तादाद को, तो जब हम डी को इस कदर से ज़रब देंगे तो जाहिर सी बात है कि ये 450 दिखा रहा होगा कि एक कुत्तों की वीडियो पे कुल कितने कमेंट्स आते हैं, और इसको भी हम यहाँ पे लिख लेते हैं। हाँ तो भाई अब हम आ गए हैं इस सवाल के आखिरी हिस्से पे। तो क्या फरियाल 8 बिल्लियों की वीडियो और 7 कुत्तों की वीडियो बना के अपना मकसद हासिल कर सकती है?
भाई चलें इसके बारे में भी सोच लेते हैं। अब 750 कमेंट्स एक वीडियो पे मिलते हैं तो 8 वीडियो पे 750 ज़रब 8 कमेंट्स मिलेंगे। जमा कुत्तों की एक वीडियो पे 450 कमेंट्स मिलते हैं तो 7 वीडियो पर मिलेंगे 450 ज़रब 7 कमेंट्स। और अब हमें देखना है कि जब हम इसको हल करेंगे तो क्या कुल कमेंट्स 9000 से ज़्यादा होंगे या नहीं। चलें भाई हल करके देखते हैं। 700 ज़रब 8 बराबर हो जाते हैं 5600 के और 50 ज़रब 8 बराबर होते हैं 400 के, और इन दोनों को जमा करेंगे तो 5600 जमा 400 हो जाते हैं 6000 के बराबर। यानी 8 बिल्लियों की वीडियो से कुल 6000 कमेंट्स मिल जाते हैं। और अब चलें इसको भी हल कर लेते हैं। तो 7 ज़रब 400 बराबर होते हैं 2800 के और 7 ज़रब 50 बराबर होते हैं 350 के। 2800 जमा 350 बराबर हो जाते हैं 3150 के। और भाई इन दोनों को जमा करेंगे तो ये कुछ 9150 के बराबर हो जाएगा, जो कि बिल्कुल 9000 से ज़्यादा हैं और इसलिए यहाँ हम हाँ पे निशान लगाएंगे।